गुड मॉर्निंग बच्चो आज का पाठ है ओजोन हिंदी में से पाठ 14 तेज नंबर है 30 हम ये पाठ पढ़ेंगे आप लोग समझेंगे इसमें ये एक नाटी के रूप में पिस्तत किया गया है इसमें कुछ पात्रों के नाम दिये गए हैं वो हम पढ़ते हैं आप ध्यान स डॉक्टर 40 वर अब अंजली बोलती अपने दादा जी से अंजली दादा जी आपके आशू क्यों निकल रहे है निरज दादा जी रो रहे है अंजली दादा जी क्यों रोएंगे भला निरज दादा जी को मम्मी ने चोकलेट नहीं दी होगी क्योंकि क्यों दादा जी दाद दादा जी आशू को रोकिये, मेरी मम्मी कहती है कि आशू बड़े किंटी होते हैं, इन्हें आखों में ही जोड़कर रखना चाहिए, अंजली चल हट, मम्मी तुझे जूट मोट कहती है, तु रोता बहुत है, तुझे चुप कराने के लिए, दादा जी धुएं से आशू क् बताते हैं, जादा जी धुएं में जहरीले कड़ होते है, ये धुएं हवा को असुद कर देता है, जब ये धुएं वाली असुद हवा हमारी आखों में जाती है, तो जलन होने लगती है और आशू निकलने लगते हैं, नीरज और अगर मूँ में चली जाए, तो क्या मुोंसे भी आसो निकलेंगे मैं अभनाथ मैं जैसे विमारीी दुआब से नार वर से बंद कर ले न चाहीं अंजली तुछ से किस ने कहा नीरज टीवी में एक अंटी ने कहा और अंटी ने टीवी में यह भी बताया कि हमें अपनी कार नहीं चलानी चाहिए उसमें से धुआ निकलता है अंजली यह धुआ है ना दादा जी नीरज नहीं नहीं यह सर्च है जूट होना चाहिए आपके इंट कलता दिया अंजली चुपकर गंदी बाते करता है तो दादा जी सड़क पर कोई भी गाड़ी नहीं चलेगी हम स्कूल कैसे जाएंगे पापा ओफिस कैसे जाएंगे नीरज साइकल से अंजली तेरा मतलब है कि मम्मे भी साइकल चलाएगी डादा जी नहीं बच्चो सबी गाड़ियां बंद नहीं होंगी सरकार उन गाड़ियां को बंद करेगी जिससे बहुत धुआ निकलता है सरकार ने अब ऐसे कार खाने भी बंद कर दी हैं बड़े बड़े सहरों में अब कार खाने बिजली से चलते हैं उन में से धुआ नहीं निकलता निरज कार खाने बंद हो जाए तो चौकलेट कहां से आएगी चौकलेट भी तो कार खाने में बनती है अंजली तुझे तो अपनी चौकलेट की पड़ी है दादा जी धुमे से और भी हानिया होती है धुमे के कड ओजोन गैस को नश्ट करते हैं जो धुमा हवाई जहाजों से निकलते हैं यह इन गाणियों से का धुमा उड़ कर यह 20-30 km उपर आकास में चला जाता है वहाँ ओजोन गैस की हानी करक利 हानी पहुचाता है वहाँ ओजोन गैस होती है अंजली ओजोन गैस क्या होती है दादाजी नीरज, ओजोन गैस नहीं जानती अंजली, हाँ हाँ तु बड़ा जानता है नीरज, हाँ हाँ जानता हूँ दौन फिलिम में सिगार पीता है ना उसके मुझ से निकलती है ओजोन गैस अंजली तु तु पागल है अब बताएए दादाजी यहाँ से 20-30 किलोमेटर दूर आकास में ओजोन गैस होती है यह पैद्बी के चारो और घेरा बनाये रखती है इसकी मुटाई में कई किलोमेटर की होती है यह सूर की किर्णों को रोकती है ओजोन गैस ना हो तो सूर की किर्णे इतनी गरम है कि हमें मानों जला ही डालेंगी किर्णों के तीखेपन को रोक कर पैस्बी पर गरमी को कम करती है ओजोन गैस अगर दुआ गया तो एक दिन ओजोन गैस समाप्त हो जाएगी सबको पता चला ओजोन गैस क्या होती है जो हमारी पैस्बी से 20-30 किलोमीटर दूर आकास में जो एक परत होती है गैस की उसे हम ओजोन गैस कहते है वो हमारी सूर की हानिकारा किर्णों से रक्षा करती है अगर हमारा पैस्ट ना है ओजोन गैस क्या होती है और काव होती है तो हम ये लिखेंगे और ओके ठीक है सभी बच्चों को समझ में आ गया ना अंजली और हम सब मर जाएंगे नीरज फिर तो गाणियां चलाना बंद ही करना पड़ेगा चलो अच्छा है नीरज अंजली क्या अच्छा है नीरज स्कूल नहीं जाना पड़ेगा अंजली तब तो बुद्धू ही रह जाएगा मगर दादा जी ओजोन गैस आती कहां से है अगर गैस या गैस जादा मात्र में बनने लगे तब तो या क्या समस्या होगी अगर हमारा प्रिश्ण आएगा कि ओजोन गैस कैसे बनती है तब यह जो लाइन है यह हमारा जवाब होगा डादा जी ओजोन की मात्रवायों के दस भाग के में केवल दस लाग भाग क्या हुआ है चलेगा पाज़े न अजली दादा जी धुमे से बिमार हुए नीरज मैं धुआ करने वालों को अगर दादा जी को कुछ हो गया तो मैं उन्हीं चूरूंगा नहीं हमें उन्हें मारना नहीं है नीरज समझाना होगा नीरज नीरज बोलता है समझाना होगा आंजली यहां दादा जी को जो बाते हमें उन्ने भी बतानी होगी कोई नहीं सुनेगा तुम्हारी मैंने फिल्मों में देखा जो गंदे आद्वी होते होगी दूशों की नहीं सुनते उनके लिए एक नहीं हजार दादा जी भी मर जाएं तब भी बंद नहीं करते जैर फेलाना हाँ जब हीरों का गूसा पड़ता है ना तब उन्हें अकल आती है अंजली फिर हम उनके उनके आगे हड़ताल के पोस्टर बनाएंगे मेरे पास कलर हम पोस्टर लिखेंगे और चिला चिला का नारे अंजली धुआ बन करो अंजली ओजोन को बचाओ नेरज ओजोन दोनों ही नारा लगाते चले जाते डॉक्टर आता उन्हें देखते हुए अंदर जाता है परदा गे जाता इस पार्ट में हमने क्या सिखा कि हमें वायू पर दूसर नहीं करना चाहिए क्यूकि वायू पर अजमें हमारी जो ऑक्सीजन होती है वह हमारे लिए बहुत उपयोगी और ऑक्सीजन की मात्रा कैसे बनती है सबको पता है राट में यूज करते हो और दिनमें आप्सीजन देते हैं लेकिन अगर हम पहली बात तो आजकर ब्रक्षों की कटाई जोर सोस्त चलती है कि तावय बनाने के लिए फरनिचर बनाने के लिए इन समय तो प्रक्षों की कम होती जारी और विकास बहुत हुआ उच उची बिल्डिंग बन गए जंगलों को काट दिया गया है इसलिए ऑफ जैन की मात्रा बहुत कम बनती है इसलिए हम लोगों को धुआ कम करना चाहिए अगर स्वध्या पोथी भरनी है उसके लिए हम पोटो आपको भेजेंगे तो वो चीज देखकर भर लेना ठीक है बाई बाई